Praise the Lord, God bless you all. परमेश्वर आप सबको बहुत आशीष दें। मुझे आज एक बहन का फ़ोन आया और उन्होंने मुझे एक बात, ऐसी बात करी कि जो एक साल पहले मेरी उनसे बात हुई थी, और वो बात ये थी कि एक साल पहले उन्होंने मुझे बोला था कि ब्रदर मैं एक प्रॉब्लम में हूँ, एक परेशानी में हूँ, और वो परेशानी ये है कि वो गुटखा खाती हैं, जर्दा खाती हैं और वो चाह के भी उससे बाहर नहीं निकल पा रही हैं। बहुत स्ट्रगल कर रही हैं, एक साल से स्ट्रगल कर रही हैं, लेकिन उससे बाहर नहीं आ पा रही हैं और ये बोझ उनको आत, उनकी आत्मा पर है, ठीक है। तो उनको जो सोल्यूशन मैंने बताया, तो ये मेरे दिल में परमेश्वर ने डाला कि ये प्रॉब्लम सिर्फ एक परमेश्वर की बेटी की नहीं बल्कि बहुत से परमेश्वर के बेटे बेटियों की है कि वो चाहते हैं बाहर आना लेकिन बाहर नहीं आ पाते। नशे से, नशे की लत से, जर्दा, गुटखा, खैनी, पान, तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट, ये सारी चीज़ों से वो बाहर आना चाहते हैं लेकिन बाहर आ नहीं पा रहे। तो अब मैं आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप इनसे बाहर आ सकते हैं, ठीक है। तो इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं, मैं एक बार फिर आपसे ये कहना चाहूँगा कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप तक, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, ठीक है। और अब मैं शुरू करता हूँ। तो देखिए, जब एक व्यक्ति, जब एक व्यक्ति नशे की हालत में पड़ा होता है ना, और वो विश्वास में बढ़ रहा होता है, ग्रो कर रहा होता है, तो वो अपने आप से एक्सपेक्ट करता है कि वो जिस भी प्रॉब्लम में, जिस नशे में, जिस लत में है, उसको इंस्टेंटली छोड़ दे, उसको तुरंत छोड़ दे, ठीक है। वो ये एक्सपेक्ट करता है, अपने आप से ये उम्मीद रखता है और ये टारगेट लेके चलता है कि मुझे आज छोड़ना है तो छोड़ना है, और वो छोड़ भी देता है, ठीक है। और जब वो छोड़ देता है कुछ दिन तक, एक दिन तक, दो दिन, तीन दिन, लेकिन फिर उसको लत लगती है, फिर वो उसको खा लेता है, फिर उस नशे में पड़ जाता है और फिर उसको आत्मग्लानि होती है अपने आप पे कि यार मैंने गलत कर दिया, है ना। तो इससे होता क्या है कि आपके अंदर जो हीन भावना है ना, वो बढ़ती चली जाती है। आप अपने आप से नफरत करने लग जाते हैं। आप ये सोचते हैं कि यार कितना परमेश्वर हमसे प्यार करते हैं लेकिन हम इसको नहीं छोड़ पा रहे हैं, और ये बात आपको परमेश्वर से दूर कर देती है। ये बात आपको परमेश्वर के पास नहीं आने देती। आपका और परमेश्वर के साथ जो एक संबंध है, जो पिता और पुत्र का घनिष्ठ प्रेम संबंध है, वो स्थापित नहीं होने देती, स्टैब्लिश नहीं होने देती। तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आपने क्या करना है, आपको एक कॉपी लेना है, एक पेन लेना है और आपने अपनी उस आदत की एक हेडिंग, हेडिंग लिखनी है, ठीक है, कि मेरी आज की जो प्रॉब्लम, समझिए आपके पास दो नशे हैं, एक आपके पास बीड़ी, एक आपके पास है गुटखा। तो आपने एक पेज बनाना है, बीड़ी का नशा, दूसरा गुटखे का नशा। और आपने क्या करना है, और हाँ ये बात याद रखना कि प्रार्थना ज़रूर करनी है। प्रार्थना मैं इसलिए जो है बाद में बोल रहा था क्योंकि मस्ट है, इसके अलावा कोई भी काम प्रार्थना के बिना कुछ भी नहीं हो सकता। आपको प्रार्थना तो करना ही करना है। तो आपको क्या करना है, प्रार्थना के साथ आपको हेडिंग बनाना है और वहाँ पर लिखना है कि आप सबसे पहले एक एक करके, आपको बोझ नहीं लेना अपने ऊपर कि मुझे एकदम से छोड़ना है, एक एक करके टारगेट करके, ठीक है, शैतान को दिमाग से हराना है, टारगेट करना है, लिखना है बीड़ी का नशा, ठीक है। आप एक दिन में कितनी बीड़ी पीते हैं, एक दिन में कितनी शराब पीते हैं, एक हफ्ते में कितनी शराब पीते हैं, कितनी बार दिन में गुटखा खाते हैं, तंबाकू जर्दा खाते हैं, उसको नोट डाउन कीजिए कि एक हफ्ते में चार बार या एक दिन में चार बार, ठीक है, उसको नोट डाउन कीजिए और अपने आप को टाइम दीजिए। सबसे पहले तो अपने आप को समय दीजिए कि तीन महीने का टाइम अपने आप को दीजिए, ठीक है। दिमाग से हराना है, है ना, साइकोलॉजिकली हराना है। तो ये वीडियो उनके लिए है जो बहुत टाइम से स्ट्रगल कर रहे हैं लेकिन बाहर नहीं निकल, स्पेसिफिकली उनके लिए है, ठीक है। तो क्या करना है, लिखना है कि हाँ एक हफ्ते में मैं एक दिन में चार बार मैं गुटखा खाती हूँ, खाता हूँ। तो उस चार बार को आपने पंद्रह दिन का या बीस दिन का समय देना है। बीस दिन का समय देकर आपने लिखना है कि बीस दिन तक मैं एक दिन में जो चार बार खाती थी उसको मैंने लगातार बीस दिन तक चार की जगह गिन के सिर्फ तीन बार खाना है, ठीक है, तीन बार खाना है गिन के। एक बीस दिन तक आपने ये प्रैक्टिस किया कि आपने तीन, आपने चार को तीन कर दिया, ठीक है, चार को तीन करोगे आपको बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, आप आसानी से कर लोगे, कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। तीन बार तो खा रहे हो ना, आपका जो बॉडी है वो सेटिस्फाई हो रही है कि हाँ तीन बार तो मिल रहा है। तो उसके बाद क्या करना है आपको बीस दिन में, क्योंकि साइंस कहता है कि किसी भी काम को अगर आप बीस दिन तक, बीस दिन तक, लगभग बीस दिन तक आप लगातार रिपीट करते हो तो आपकी बॉडी उसके लिए यूज टू हो जाती है, आपकी बॉडी को उसकी आदत पड़ जाती है, आपकी बॉडी अपने आप को ढाल लेती है उस हिसाब से। तो आपने बीस दिन तक ये करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, बीस दिन तक अगर सक्सेसफुली आपने इस काम को कर दिया, अगर आपने एक दिन का गैप किया तो उसको इक्कीस दिन कर लो, ठीक है ना। लेकिन अब स्ट्रगल करना, फाइट करना है कि आपने ये गैप करना ही नहीं है। बीस दिन तक आपको चार, तीन, चार को तीन करना ही करना है, जो मर्जी हो जाए, कोई बड़ी बात नहीं, आसानी से कर लोगे। बीस दिन तक आपने अचीव कर लिया, उसके बाद अगले बीस दिन आप तीन को दो करो, ठीक है। अगले बीस दिन तक आपने तीन को दो करना है, स्ट्रिक्टली तीन को दो करना है। कोई भी आदत हो आपका, कोई भी, चाहे वो ड्रग्स भी हो, चाहे वो कोकेन तक हो, ठीक है, ऐसी, ऐसा ड्रग्स जो छोड़ा ही नहीं जाता, उसकी फ्रीक्वेंसी को कम करते जाना है, ठीक है। उसके बाद अगले बीस दिन को आपको दो, तीन को एक करना है या तीन को दो करना है। आपकी, आपकी विल पावर के ऊपर डिपेंड करता है ना। अगर आपकी विल पावर स्ट्रांग है तो उसको तीन को आप सीधे एक कर दो, ठीक है। पूरे दिन में एक ही बार रखो कि एक बार जब आपको लगता है ना पीक टाइम, वो पीक टाइम जब आपको सबसे ज्यादा अर्ज होती है कि हाँ करना ही करना है, उस टाइम पर आप उस तीन को एक कर दो, ठीक है। और एक को आपकी, आपका मन है ना जो, वो भी सेटिस्फाई रहेगा कि हाँ मिल तो रहा है। तो धीरे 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 ऐसे करके आप चाहे दो सेशंस में बीस बीस दिन के, चाहे तीन सेशंस में आपने इसको एक पे ले आना है। और उसके बाद फाइनल जो ट्वेंटी डेज का सेशन है उसमें आपको जीरो कर देना है, ठीक है। और बहुत ज्यादा अगर आपको लत है तो आपने क्या करना है कि पहले एक हफ्ते तक आपने जीरो कर देना है, फिर एक हफ्ता। ये जो फाइनल सेशन है ना, इस फाइनल सेशन से बाहर निकलने के लिए एक बड़ा जंप मारना लग, लगाना पड़ेगा, ठीक है। ये उनके लिए है जो बहुत ज्यादा गहराई में है, ठीक है। आपको क्या करना है, एक हफ्ते का एक टारगेट रखोगे, हफ्ते में सिर्फ एक बार, ठीक है। उसके बाद एक हफ्ते में एक बार आपने उसको कर लिया। कोशिश कीजिए कि ऐसा ना करना पड़े, लेकिन फिर भी अगर आप बहुत ज़्यादा गहराई में हैं तो ये बात बता रहा हूँ मैं। उसके बाद आपको अगले हफ्ते फिर ऐसे आपने तीन हफ्तों का टाइम रखना है, ठीक है, एक हफ्ते में एक बार। फिर उसके बाद अगले तीन हफ्तों तक आपने बिल्कुल बंद कर देना है। तो ऐसा करते करते आपको टाइम ड्यूरेशन देना है, अपने आप को तीन महीने का टाइम देना है। तीन महीने के अंदर ऐसे सेशंस में बांट लो। ये डिपेंड करता है आप कितने गहराई में हैं, आपका जो लत है वो कितनी गहरी है और कितना आप इससे स्ट्रगल कर रहे हैं, इस पर डिपेंड करता है। ये चार्ट आपको खुद बनाना है अपनी जो है स्ट्रेंथ के हिसाब से, ठीक है। आप डिवाइड कर लीजिए, आपको डिवाइड करना है कितना बाकी फ्रीक्वेंसी पहले आपने नोट करनी है कि ये फ्रीक्वेंसी है, इतने टाइम ड्यूरेशन में इतनी बार मैं इस काम को करता हूँ, एक हफ्ते में दस बार। तो आप उसको डिवाइड कर लीजिए कि मुझे इसको, इसकी फ्रीक्वेंसी को एग्जैक्टली आधा कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से फ्रीक्वेंसी डिवाइड करते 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 शैतान को और ये जो लत आपके शरीर को जो लत लगी हुई है, इसको आपको दिमाग से बाहर निकलना है, निक, आ, आ, निकालना है और शैतान को चालाकी से, बुद्धि से हराना है, ठीक है। इस तरीके से जब आप करोगे, आप देखिए, आप ट्राई करके देखिए, ठीक है, आप फर्स्ट पहली बार में ही आप अपनी लत से बाहर आ जाएंगे, ठीक है। और अगर आप पहली बार में बाहर नहीं आ पाते तो आपको फिर से दोबारा यही रूटीन करना है, लेकिन अगली बार आपको वहां से शुरू नहीं करना, अगली बार आपको एक से शुरू करना है कि एक जो है उसको आपको एक ही बार हफ्ते में जो एक बार, उसको महीने में एक बार कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से दिमाग से आप फाइट करेंगे ना, तो आप अपनी ये जो लत है ना, ये जो नशे करने की जो आदतें हैं, इनसे आप बाहर आ जाएंगे। चाहे वो शराब की, मैं ऐसे भी लोगों को जानता हूँ जो प्रार्थना भी करते हैं एक एक घंटे और शराब भी पीते हैं। वो इसलिए क्योंकि वो शराब की लत को छोड़ ही नहीं पाते। वो कहते हैं हम चाहते हैं छोड़ना लेकिन छोड़ ही नहीं पाते। तो आप एकदम से मत छोड़ने की कोशिश कीजिए, हमारी बॉडी भी उसी हिसाब से ढल जाती है, उस नशे के हिसाब से अपने आप को ढाल लेती है। एकदम से बॉडी के ऊपर प्रेशर डालोगे बॉडी नहीं झेल पाएगी, वो वापस आपको अर्ज करेगी और आपको खाना ही पड़ेगा, लेना ही पड़ेगा, वो गलती आपको करनी ही पड़ेगी। इसलिए बॉडी को धीरे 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 आदत डालो, अपने मन को धीरे धीरे आदत डालो और स्लोली स्लोली नीचे लेकर आएंगे तो जो इफेक्ट होगा वो लाइफ लॉन्ग होगा। एकदम से एक झटके से अगर कुछ करने की कोशिश करेंगे तो उसमें हो सकता है कि आप डगमगा जाएं, क्योंकि मैक्सिमम टाइम पर वो लोग जो ऐसी लत में पड़े होते हैं ना, वो लोगों का प्रेयर लाइफ नहीं होता और वो प्रे कर ही नहीं पाते, क्योंकि जो ये परमे ये बात है ना कि हाँ हम नशा करते हैं, हमारे अंदर कमी है इसलिए परमेश्वर हमारी नहीं सुनता, ये बात उनको परमेश्वर के सामने जाने ही नहीं देती। लेकिन जैसे जैसे आप ग्रो करते जाएंगे ना, ये जो तरीका मैंने बताया, इससे जैसे जैसे आप ग्रो करते जाएंगे, आपने साथ ही साथ प्रेयर भी करते जाना है, ठीक है, आपने पहला जो स्टेप अचीव कर लिया उसमें आपको अपने प्रेयर लाइफ को भी बढ़ाते जाना है। यानी पहले में आप समझिए आपने दो मिनट प्रार्थना करी, आपने ये क्या कहा, हाँ दो मिनट का प्रार्थना शेड्यूल रखना है, उसके बाद उस दो मिनट को तीन मिनट कर दो, फिर तीन मिनट को पाँच मिनट कर दो। जैसे जैसे आप अचीव करते जा रहे हो ना, साथ ही साथ प्रेयर से आप उसको लॉक भी करते जाएं। जब आप साथ साथ प्रेयर भी करेंगे ना, तो प्रार्थना भी करेंगे और बाइबल भी पढ़ेंगे, आत्मिकता में भी बढ़ेंगे, तो आपका वो जो अचीवमेंट है ना वो लॉक हो जाएगा, वो वापस शैतान उसको चुरा नहीं पाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से बुद्धि से, समझ से और प्रार्थना से आप शैतान को हराइए। आपकी बॉडी में जो बुरी लतें हैं, जो बुरी आदतें हैं, जो नशे हैं, जो बुराइयां हैं, शैतान ने जो आपके शरीर को बुरा किया है, उसको विकृत कर दिया है, शैतान को आप चालाकी से, दिमाग से, बुद्धि से हराइए और परमेश्वर के अच्छे बेटे बनिए, अच्छी बेटी बनिए। क्योंकि परमेश्वर चाहते हैं कि हर एक व्यक्ति जो परमेश्वर से प्रेम रखता है वो योग्य बने, काबिल बने स्वर्ग राज्य को पाने के। ठीक है, आप स्ट्रगल करेंगे, प्रार्थना करेंगे, तो इस स्ट्रगल में परमेश्वर हमेशा आपके साथ मजबूती से खड़े रहेंगे, आपको ताकत देंगे। ठीक है, इसलिए बहाने नहीं मारना कि कोशिश बहुत की लेकिन छोड़ नहीं पाता, और परमेश्वर भी जानता है मैं नहीं छोड़ पाता, कोशिश करता हूँ, लेकिन ये बहाने नहीं मारना। अब अब दिमाग से फाइट करना है, लड़ना है और जीतना है, क्योंकि जीत आपकी है, आप ऑलरेडी जीत चुके हैं। शैतान हारा हुआ है, वो आपसे हारेगा। आप प्रयास कीजिए, स्ट्रगल कीजिए, हमारी प्रार्थनाएं हमेशा आपके साथ है। God bless you.